नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। जिस तरह के हालात शंभू बॉर्डर पर, खनौरी बॉर्डर पर और हरियाणा से लगते हुए पंजाब के दूसरे बॉर्डर्स पर पैदा कर दी गई है, उसको लेकर के केंद्र सरकार की भौवें तन गई हैं। गृह मंत्री अमित शाह काफ़ी नाराज बताए जा रहे हैं, क्योंकि ये माना जा रहा है केंद्र के स्तर पर कि पंजाब सरकार ने खास तौर से वहाँ की आम आदमी पार्टी की सरकार की ढील की वजह से ही शंभू बॉर्डर पर इतनी बड़ी संख्या में ये लोग इकट्ठा हुए हैं और केवल इकट्ठा नहीं हुए हैं, बल्कि ये कई तरह की मशीनें लेकर के वहाँ पहुँच गए हैं। और ये पोकलेन मशीनें हैं जिनसे बैरिकेड वगैरह तोड़े जा सकते हैं, रास्ते बनाए जा सकते हैं और इसके चलते टकराव की स्थितियाँ पैदा हो गई हैं। और ये ऐसे रास्तों से वहाँ पहुंचाई गई है शंभू बॉर्डर पर, खनौरी बॉर्डर और दूसरे बॉर्डर्स पर, जो आम तौर पर छोटे रास्ते माने जाते हैं। यानी जो गाँव के रास्ते हैं उनके जरिए इनको ले जाया गया और कुछ मशीनों को जो ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ दूसरे किसान किसान पहुँचे हैं एक दिन पहले, उनके बीच में इनको एक तरीके से छुपा करके लाया गया है ताकि किसी की निगाह ना पड़ जाए। और कुल मिलाकर के साजिश ये है, इनकी कोशिशें ये हैं कि जो कॉल दी गई है कि 21 फरवरी को 11 बजे तक अगर इनकी सारी मांगे नहीं मान ली जाती हैं, जो 12 मांगे इन्होंने केंद्र सरकार के सामने रखी हैं, तो ये 11 बजे दिल्ली के लिए वहाँ से कूच कर जाएँगे। और कूच भी क्या करेंगे, इनका जो रोड मैप है वो ये है कि जो ये भारी भरकम मशीनें लेकर के ये पहुँचे हैं बॉर्डर पर, शंभू बॉर्डर पर और दूसरी जगहों पर, इनके जरिए जो हरियाणा पुलिस ने इनको रोकने के लिए बैरिकेड लगाए हैं, जो।
कटीले तार लगाए हैं और दूसरी चीज़ें, दूसरी व्यवस्थाएँ की हैं, उनको ये उखाड़ फेंके और बहुत सारे ट्रैक्टर ट्रॉली और ट्रक वगैरह में ये रेत के कट्टे भर करके वहाँ लेकर के आए हैं, ताकि जिन चीज़ों को हटाया जा सके वो तो इन पोकलेन मशीनों से, जेसीबी से और दूसरे यंत्रों से हटा सकें, और अगर नहीं हटा पा रहे हैं तो फिर उनके ऊपर रेते की बोरियाँ डाल करके ट्रैक्टर ट्रॉली को उनके ऊपर से गुजार करके अंबाला की तरफ ले जाएँ, यानी हरियाणा साइड में ले जाएँ और उसके बाद उनको दिल्ली की तरफ दौड़ा दें। ये इनकी योजना है। ऐसे में जबकि जानकारी मिली सेंट्रल गवर्नमेंट को, ख़ास तौर से MHA को, तो होम मिनिस्ट्री की तरफ से पंजाब सरकार को कुछ हिदायतें जारी की गई हैं और बताते हैं कि गृह मंत्री अमित शाह अब तक की जो ढीला ढाली रही, ढीला ढाली रवैया रहा है पंजाब सरकार का, उसको लेकर के नाराज हैं। उनके तेवर सख्त हुए हैं। उन्होंने साफ-साफ ये दिशा निर्देश जारी करने को कहा है MHA के अधिकारियों को पंजाब सरकार के लिए कि अगर अराजक तत्वों पर कार्रवाई नहीं होती है, उपद्रव की खुली छूट दी जाती है, अगर कानून व्यवस्था जो कि राज्य का विषय है उसको ठीक नहीं किया गया और ये लोग रोक के बावजूद अगर बैरिकेड तोड़ करके या भारी भरकम ये मशीन वहाँ लगा करके किसी भी तरह की हरकतें करते हैं, तो फिर उसकी जिम्मेदार पंजाब सरकार ही होगी। और आप जानते हैं कि अगर किसी राज्य में कानून व्यवस्था बिगड़ जाए या बिगाड़ दी जाए और राज्य सरकार मूक दर्शक बन करके बैठ जाए हाथ पर हाथ रख करके और कोई कार्रवाई ना करे, इस तरह के उपद्रवियों को रोके ही नहीं, तब केंद्र के पास 355 और 356 का यूज करने का पूरा पूरा अधिकार बन जाता है और केस बन जाता है। यानी सरकार को बर्खास्त करके वहाँ राष्ट्रपति शासन भी लगाया जा सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट एक्चुअल में जो कुछ ये चल रहा है इस समय पंजाब में, और चार दौर की बातचीत हो चुकी है। सेंट्रल गवर्नमेंट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने विश्वस्त पीयूष गोयल को, कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा को और गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय को चंडीगढ़ भेज चुके हैं तीन बार। एक दौर की बातचीत दिल्ली में हो चुकी है। इसके बावजूद ये लोग मानने समझने को, रुकने को तैयार नहीं हैं और दिल्ली पहुँचने की लगातार धमकियाँ दे रहे हैं। बीच में भी जब ये पहुँचे थे तो हरियाणा सरकार को इन्हें रोकने के लिए पुल-, हरियाणा पुलिस को, अर्धसैनिक बलों को वहाँ आँसू गैस के गोले छोड़ने पड़े थे बार बार इन पर रबर की गोलियाँ जो हैं वो दागी गई थी और कई तरह की वहाँ व्यवस्थाएँ की गई हैं। अब ये इस पर आमादा है कि किसी भी तरीके से इन व्यवस्थाओं को, पुलिस को, अर्धसैनिक बलों को धता बताते हुए और जो बैरिकेड किए गए हैं उनको तोड़ते हुए किसी भी तरीके से दिल्ली की तरफ़ बढ़ा जाए, क्योंकि वहाँ उकसाने वाले और भड़काने वाले बहुत सारे चेहरे देखे गए हैं, उनके वीडियो भी इधर वायरल हुए हैं। तो ये जो खतरा दिखाई दे रहा है और पंजाब सरकार की खास तौर से अभी तक जो भूमिका रही है या रवैया रहा है ढीला ढाला, जिसके चलते इतनी बड़ी संख्या में खास तौर से शंभू बॉर्डर पर ये जमावड़ा हो गया है और इन्होंने चूँकि 21 फरवरी को सुबह 11 बजे का समय दिया है तो अब से कुछ घंटे बाद ये लोग रवाना होने की कोशिश करेंगे और ऐसे में वहाँ क्लैश होगा। जिस तरह की भारी भरकम मशीन लेकर के ये आए हैं, उसको देखते हुए हरियाणा के डीजीपी ने पंजाब के डीजीपी को एक चिट्ठी लिखी है और इस चिट्ठी में डिटेल जानकारी दी गई है। ये बताया गया है कि वहाँ ये आंदोलनकारी किस-किस तरह की मशीनें लेकर के पहुँचे हैं, वो जेसीबी से लेकर के पॉकलैन मशीनें तक उसमें शामिल हैं और रेत के कट्टे भी, बोरियाँ भी ये भर करके ले गए हैं। तो इसके बाद जब पंजाब के डीजीपी को हरियाणा के डीजीपी की चिट्ठी मिल गई और इस चिट्ठी में ये कहा गया है कि इनको जब्त किया जाए, जितनी मशीनें वहाँ पर पहुँची हैं, इनके जो भी चालक हैं या जो भी मालिक हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्योंकि ये अराजकता फैलाने के लिए और बैरिकेड तोड़ने के लिए वहाँ पर लेकर के गई गई हैं, मंगाई गई हैं। और ऐसे में जो वहाँ अर्धसैनिक बल और हरियाणा पुलिस के जवान लगे हुए हैं, उनकी जान पर भी बन सकती है। मैं आपको वो दृश्य दिखाता हूँ जो वहाँ पर इन मशीनों के पहुँचने के बाद निर्मित हुए हैं। ये अमर उजाला की वेबसाइट पर है। ये वो चिट्ठी है जो हरियाणा के डीजीपी ने लिखी थी और उसके बाद पंजाब के डीजीपी ने एक ऑर्डर जारी किया है कि इनको जब्त किया जाए। और जानकारी ये है, ये इसमें खबर में लिखा भी गया है कि डीजीपी पंजाब के निर्देशों पर किसानों को शंभू बॉर्डर की तरफ भारी वाहन और जेसीबी ले जाते समय रोकने के दौरान शंभू थाने के जो एसएचओ हैं और एक और अधिकारी हैं वो जख्मी हो गए हैं। पटियाला शंभू थाना के प्रभारी अमनपाल सिंह विर्क और मोहाली के एसपी जगविंदर सिंह चीमा जख्मी हुए हैं, जिन्हें नज़दीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। और अधिकारियों ने शंभू बॉर्डर से करीब पाँच किलोमीटर पहले नाकाबंदी की थी, जहां पर यह वाकया हुआ है। थाना प्रभारी विर्क के घुटनों में चोट आई है, ये बताया गया है। और जो मैं आपको बता रहा था कि हरियाणा डीजीपी ने एक चिट्ठी लिखी है, इसमें यह कहा गया है कि किसान आंदोलन में पोकलेन मशीन और जेसीबी मशीनों को जब्त किया जाए, जो वहां पर लेकर के ये लोग पहुंचे हैं, दबा छिपा करके लेकर के पहुंचे हैं। और इसके बाद जो है ये कार्रवाई करने के लिए पंजाब के डीजीपी और पंजाब सरकार बाध्य हुई हैं। इसमें यह जानकारी भी दी गई है खबर में कि जत्थेबंदियों ने युवाओं की जिम्मेदारी लगाई है कि साहब पचास युवाओं को मोर्चा संभालने की जिम्मेदारी दी गई है, जो बैरिकेटिंग तोड़ने की जिम्मेदारी संभालेंगे। सभी को अपनी अपनी ड्यूटी दी गई है। इसमें कोई ट्रैक्टर चलाएगा, कोई बैरिकेटिंग तोड़ने का काम करेगा, कोई रेत की बोरियों को ट्रालियों के आगे लेकर के जाएगा। और इसी प्रकार आंसू गैस के गोलों को का प्रभाव कम करने के लिए युवाओं के हाथों में गीली बोरियां भी होंगी। और ये भी जानकारी दी गई है कि नदी का रास्ता भी जो है वो खुला हुआ है। तो ये सारी जानकारियां वहां से आ रही हैं, यानी टेंस माहौल है। एक और जानकारी मिल रही है, चूंकि लोकसभा चुनाव करीब है और लोकसभा चुनाव को डिस्टर्ब करने की साजिशें रची जा रही हैं सीमा पार से, यानी पाकिस्तान से, आईएसआई के द्वारा और उनके जो हैंडलर हैं और जो यहाँ पर उनके गुरके बैठे हुए हैं उनके द्वारा। और वो नहीं चाहते हैं कि भारत में चुनाव से पहले शांति हो। तो अशांति फैलाने के लिए, अराजकता फैलाने के लिए कुछ तत्वों को उकसाया गया है, भड़काया गया है, वित्त पोषित किया गया है। इस सब की तो बाद में जब जानकारी होगी, जांच होगी, तो इन सब के चेहरे उजागर होंगे। लेकिन जो फौरी इस समय चिंता है होम मिनिस्ट्री की, वो ये है।
कि अभी तक जो पंजाब सरकार हाथ पर हाथ रखे बैठी थी, वो कार्रवाई करे इनके खिलाफ और कड़ी कार्रवाई करे। ऐसे तत्वों को गिरफ्तार किया जाए। और जो सूचना मिल रही है कि वहाँ जो मोहाली के एसपी हैं, जो दूसरे इंस्पेक्टर हैं शंभू थाना के, उनको भी चोटें आई हैं इनको रोकने के चक्कर में। तो ऐसा लगता है कि जो पेशबंदी की गई है हरियाणा के डीजीपी के द्वारा, जो चिट्ठी लिखी गई है, और चूंकि ये मामला इस घटना के बाद अगर आज कोई टकराव होता है, किसी भी तरह का कुछ संघर्ष होता है या फायरिंग होती है, तो जाहिर है ये मामला हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक भी जाएगा। तो जो डीजीपी ने चिट्ठी लिखी है पंजाब के डीजीपी को, ये भी बहुत काम आने वाली है। और जो दूसरे स्टेप उठाए गए हैं या वार्ताएं की गई हैं या MHA ने, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो पंजाब सरकार को दिशा निर्देश जारी किए हैं कि इन उपद्रवियों को, अराजक तत्वों को नकेल कसी जाए, इन पर अंकुश लगाया जाए, क्योंकि ये जो अराजकता की स्थिति बन रही है ये बिल्कुल भी अस्वीकार्य है, स्वीकार्य नहीं है। तो इसके बाद पंजाब सरकार कुछ हरकत में दिखाई दे रही है। वैसे जानकारी ये मिली है कि मीडिया को भी आज 1 किलोमीटर पहले ही रोक दिया जाएगा, उसके आगे मीडिया को नहीं जाने दिया जाएगा। हरियाणा में ये व्यवस्था की गई है। पंजाब सरकार से भी कहा गया है कि घटना स्थल के आसपास मीडिया को ना रहने दिया जाए। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।